अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं Ahsan Mahmood and welcome to Zaions. Last video में हमने Bubble.io में जो ऐप एडिटर है या विजुअल या विजुअल एडिटर है उसमें जो टॉप बार है और साइड बार है उसका ब्रीफ इंट्रोडक्शन किया था। इस वीडियो में हम बेसिकली वहीं से कंटिन्यू करेंगे और टॉप बार में जो ऑप्शंस हैं उनको डिटेल में स्टडी करेंगे। जो ऑप्शंस हम आज की वीडियो में स्टडी करेंगे वो ये वाले हैं: pages, components in current page, edit menu, basically saved और सेविंग का क्या मतलब है, Gift Icon ये क्या चीज़ है, इश्यूज का क्या मतलब है और व्यू मेन्यू। ये ऑप्शंस हम आज की वीडियो में कवर करेंगे। होपफुली आपको ये वीडियो पसंद आएगी। चलते हैं वीडियो की तरफ। मैं यहाँ पर ब्राउज़र को ओपन कर लूँगा और वंस अगेन Bubble.io को ओपन कर लूँगा। इसको मैं यहाँ पे पिन कर लूँगा ताकि नेक्स्ट टाइम जब हम स्टार्ट करें तो ये बेसिकली पहले ही ओपन हो। उसके बाद मैं इस पर क्लिक करूँगा और इस चीज़ को भी मैं अब पिन कर लूँगा ताकि नेक्स्ट टाइम हमारे ये थोड़ा सा टाइम सेव हो जाए। अभी हम ऐप को लोड होने देंगे। कभी भी अगर आपको Bubble.io में ऐप एडिटर में थोड़ा सा कोई ग्लिच आ रहा हो तो आप एक दफ़ा रिफ्रेश करके देखें या लॉग आउट लॉग इन करके देखें, होपफुली वो रिजॉल्व हो जाएगा। अदरवाइज आप उसको कमेंट सेक्शन में मेंशन करके मुझसे पूछ सकते हैं। जिस ऑप्शन से हमने स्टार्ट करना है वो बेसिकली ये पेज का ऑप्शन है। जो होम का ऑप्शन है वो बहुत ही सिंपल है, आप उस पर क्लिक करेंगे और आपको ये होम पेज पे ले जाएगा। ये Bubble.io और होम ये दोनों सेम ही लिंक पे ऑलमोस्ट आपको लेके जाएंगे। हम स्टार्ट करेंगे ये पेज के ऑप्शन से। बेसिकली ये हमारे पास, ये जब मैं यहाँ पे माउस को लेके आता हूँ और ये जो बॉक्स हाईलाइट हो जाता है ये मेरा इंडेक्स पेज है, मीन के मेरी ऐप का रूट पेज है। जब मेरे ये इसका अगर मैं यहाँ से यूआरएल निकालता हूँ, ये मैं प्रीव्यू पे क्लिक किया, मैंने ये प्रीव्यू था, मैंने इस पे क्लिक किया है तो ये इसने इंडेक्स पेज को लोड कर लिया यहाँ पर। और क्योंकि अभी मैंने पेज में कोई चीज़ ऐड नहीं की इस वजह से यहाँ से कुछ शो नहीं हो रहा। मैं यहाँ पर मैं आपको ये बाद में डिटेल में सारा कुछ समझाऊंगा अभी, लेकिन अभी के लिए मैं यहाँ पर सिर्फ एक बटन ऐड कर रहा हूँ। मैंने एक बटन सिर्फ ऐड कर दिया just for testing. Okay, once again मैं आपको हर एक चीज़ डिटेल में बताऊंगा, प्लीज़ अभी पैनिक नहीं होना कि ये क्या किया है, कैसे ऐड हुआ है, सारा कुछ आपको बताया जाएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये यहाँ पे शो हो रहा है। यहाँ से मैं इसको बंद कर लूँगा। डिसेबल मैंने क्या किया है, मैंने इस पर क्लिक किया है और डिसेबल डीबगर मोड, अभी के लिए इसकी ज़रूरत नहीं है, हम उस पर जाएंगे, हर एक चीज़ को स्टडी करेंगे।
और ये हमारा इंडेक्स पेज है। यहाँ पे आप देख सकते हैं क्या हो रहा है, इसने मेरी आईडी जो मैंने यूज़ किया था वो चूज़ किया, आगे रैंडम सी आईडी डाली है, bubble apps dot I O और वर्जन टेस्ट, मीन के ये यूआरएल है। और अगर मैं इस यूआरएल को कॉपी करके प्राइवेट टैब में ओपन करता हूँ तो बेसिकली ये शो हो जाएगा, लेकिन ऑब्वियसली इस यूआरएल के साथ। तो मतलब आप टेस्ट ऐप्स बना सकते हैं फुल, किसी के साथ शेयर भी कर सकते हैं, हम उस चीज़ को भी देखेंगे। अभी के लिए जब मैं इस पर क्लिक करता हूँ ये पेज पे, तो आप देख सकते हैं कि ये इंडेक्स पेज है और होवर करता हूँ तो ये मुझे थोड़ा सा दिखाता भी है कि अच्छा इस पेज में क्या है। 404 पेज इन्होंने हमारे लिए बनाया है और वो पेज क्या है कि मैं अगर ये यूआरएल कॉपी करके इसके एंड पे कुछ भी लिख देता हूँ, ये पेज एग्जिस्ट नहीं करता। तो Bubble.io इतना स्मार्ट है कि उसने देखा अच्छा इस तरह का कोई पेज मेरे पास नहीं है इस नाम का, तो ठीक है ये 404 पेज है, और उसने उस बेसिकली 404 पेज जो बाय डिफॉल्ट हमारे लिए ऑटोमेटिकली बना हुआ था उसको लोड कर दिया। मैं अगर यहाँ पे क्लिक करूँ और यहाँ पे जिस पेज पर मैंने जाना है उस पे क्लिक करूँ तो आप देखेंगे कि यहाँ पे वो पेज चेंज हो जाएगा। मतलब अभी और यहाँ पे जो नाम शो हो रहा हो उस पेज पे मैं करंटली हूँ। और अगर मैं यहाँ पर एक टेक्स्ट पकड़ के ऐड कर लेता हूँ, बेसिकली यहाँ पे कह देता हूँ एडिट बाई एहसन, और बेसिकली मैं इसको फॉन्ट साइज जो है इसको 90 पिक्सल दे देता हूँ। 90 पिक्सल शायद मैंने ज़्यादा दे दिया, 50 पिक्सल कह देते हैं। और यहाँ पे यहाँ पे मैंने एक Bubble.io की जो सबसे मज़ेदार बात है, आप काम कर रहे हैं वो ऑटोमेटिकली सेव होता जा रहा है, और ये भी मैं अभी समझाऊंगा कैसे। यहाँ पे आके अब मैं सिर्फ रिफ्रेश करूंगा तो आप देखेंगे कि जो कंटेंट मैंने अभी ऐड किया वो यहाँ पे शो हो रहा है, और <laughs> ये ही इसकी कमाल की बात है। खैर, तो ये पेज मेन्यू है, ये हमें दिखा रहा है कि हमारे पास कौन कौन से पेजेस अवेलेबल है। इंडेक्स का पेज अवेलेबल है जो कि रूट पेज है, जो इसने डिफॉल्ट हमारे लिए बनाया है। 404 पेज जो कि बेसिकली जब कोई पेज ना मिले तो ये शो कराता है इनवैलिड यूआरएल के ऊपर, ये भी इसने हमारे लिए बनाया। और एक ये और पेज है, ये बेसिकली कौन सा पेज है, रीसेट पासवर्ड, ये भी इसने हमारे लिए बाय डिफॉल्ट बनाया है, हमने ये पेज नहीं बनाया, ये हमारे लिए इसने बाय डिफॉल्ट बना दिया। और अगर आपने एक नया पेज अपने लिए बनाना है तो आप न्यू पेज पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप नाम देंगे जो भी आपने नाम देना है, लेट्स से के पेज वन। और अगर आपने उसको किसी पेज से क्लोन करना है कि जो उस पेज में एग्जैक्ट यूआई को इसमें क्लोन करना है तो आप यहाँ से क्लोन कर लें, अदरवाइज आप क्रिएट पे क्लिक करेंगे तो वो पेज क्रिएट हो जाएगा। और वंस अगेन उस पेज पे आप जो करना चाहें करके तो उसको बेसिकली प्रीव्यू कर सकते हैं। प्रीव्यू करेंगे तो ये एग्जैक्टली उस पेज को खोल देगा। और यहाँ पे देखें क्या हुआ है, मैंने पेज वन इसका नाम रखा था तो उसने स्लैश पेज वन, मतलब जो मैं पेज बना रहा हूँ वो ऑटोमेटिकली स्लैश उसका जो नाम होता है उसको यहाँ पर, अ, यूआरएल सेव फॉर्मेट में यूज करा रहा है। तो ये बेसिकली पेज की मेन्यू है। नेक्स्ट अब हम स्टडी करेंगे component menu in current page.
बेसिकली मैं इस ऑप्शन के मुतालिक बात कर रहा हूँ, सर्च फॉर एन एलिमेंट। आप इसको कंपोनेंट कह लें, एलिमेंट कह लें, सेम ही एक बात है। करंटली क्या हो रहा है, यहाँ पे मुझे ये दो एलिमेंट या दो कंपोनेंट शो कर रहा है, एक मेरा पूरा पेज, दूसरा जो मैंने बटन ऐड किया है। और अगर मैं यहाँ पर कोई भी एक और चीज़ ऐड करता हूँ, जैसे टेक्स्ट पकड़ के उसको ऐड कर देता हूँ और यहाँ पे आता हूँ, फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने यहाँ पे देखें, अभी मैंने इसको सिलेक्ट किया हुआ है तो यहाँ पे टेक्स्ट ए सिलेक्ट है जो कि बेसिकली इसका नाम है, दैट्स इट। अगर मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ तो आप देखेंगे कि ऑटोमेटिकली ये यहाँ पे चेंज हो जाएगा कि भाई ओके करंटली जो सिलेक्टेड कंपोनेंट या एलिमेंट है वो बटन ए है जो कि इसका नाम है, और वो आप चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे मैं जो मर्जी कह दूँ, बी टी एन वन कह दूँ, तो वो ऑटोमेटिकली रिफ्लेक्ट हो जाएगा। ये इस कंपोनेंट का नाम है जो कि Bubble.io में ज़रूरी एक चीज़ है, जिसको हम बाद में जब वर्क फ्लोज में चले जाएंगे तो बहुत ज़रूरी हो जाएगा। यहाँ पे ये आपको इस करंट पेज में, ये दूसरे पेज के नहीं, क्योंकि अगर मैं यहाँ पे जाता हूँ पासवर्ड रीसेट में तो आप देखेंगे कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा कंपोनेंट्स या एलिमेंट्स हैं। अगर मैं इसमें वापस आता हूँ पेज वन में, तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ जो इस पेज पे एलिमेंट्स हैं उनको शो कर रहा है। तो ये ऑप्शन है, यहाँ से बेसिकली आप क्लिक करके जब आपका पेज काफ़ी बड़ा हो जाएगा, जैसे कि अगर मैं यहाँ पे ट्रिजलिंग को ओपन कर लेता हूँ और इस चीज़ को अगर मैं Bubble.io में बनाऊंगा तो आप देख सकते हैं एक दो गिनती करने बैठेंगे तो कुछ नहीं तो 50 कंपोनेंट कम से कम इस पेज में होंगे। इनको अगर एक एक कंसीडर करें तो शायद 50 से भी ज़्यादा हो जाए। तो उस केस में ये ऑप्शन हमारे लिए बहुत अच्छा होगा। जब हमने हर एक चीज़ को एक प्रॉपर नाम दिया होगा तो हम सिर्फ और सिर्फ कहेंगे ओके ये क्या है, ये फुटर वाई ट्रिजलिंग मेन्यू हेडिंग और या सेक्शन हेडिंग, इस तरह हम सर्च करेंगे और वो हमारे सामने आ जाएगा। जैसे यहाँ पे मैं बी टी एन लिख के सर्च करता हूँ तो वो मुझे वो एग्जैक्ट एलिमेंट आ जाएगा, मेरे लिए बहुत आसानी होगी। मैं उसको क्लिक करूंगा, वो एलिमेंट एक तो सिलेक्ट हो जाएगा और दूसरा उसकी जो एलिमेंट एडिटर की प्रॉपर्टीज हैं वो भी ओपन हो जाएंगी। इसको भी हम आने वाली वीडियोस में स्टडी करेंगे। तो ये ऑप्शन है कंपोनेंट या Edit Menu या सिलेक्टर उसका, और इसको इस तरह हम यूज करते हैं। नेक्स्ट अब हम देखेंगे Edit Menu को। टॉप बार में आप देख सकते हैं कि ये एक एडिट का बटन है, इस पे अगर आप क्लिक करेंगे तो ये एक Edit Menu, बेसिकली ये पूरी एडिटिंग मेन्यू ओपन हो जाएगी, जिसको कि मैं आपको दिखाता हूँ कि इसमें क्या-क्या हम कर सकते हैं। जैसे कि मैं इस एलिमेंट पे क्लिक करता हूँ और इसको ड्रैग करके यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। मैं इस मेन्यू में आता हूँ, अनडू करता हूँ, तो आप देखते हैं कि जो मैंने लास्ट एक्शन किया था वो अनडू हो गया। और जैसे ही मैं यहाँ पे वापस जाऊंगा, क्योंकि मैंने एक एक्शन को अनडू किया तो रीडू भी चल गया, मैं रीडू करूंगा वो सेम, जैसे कि बेसिकली नॉर्मल एक्शंस चलती हैं। कट कॉपी जैसे आपको पता है उसी तरह ये चीज़ है। कॉपी टू अनदर ऐप, ये बेसिकली अगर क्लिक करूंगा और मेरे पास इस अकाउंट में कोई और ऐप होगी तो वो उसको शो कर देगा कि ओके उस ऐप में आप कॉपी कर लें, दैट्स इट।
अभी के लिए पेस्ट करूंगा जब एक कंपोनेंट कॉपी होगा, जैसे कि मैं इसको कॉपी करता हूँ, यहाँ से मैंने कॉपी किया और पेज पे क्लिक करके, या वैसे भी अगर पेस्ट कर देता, और सॉरी मैंने कॉपी करना था, मैंने फिर पेज को कॉपी कर लिया, कॉपी और पेस्ट करूंगा तो आप देखेंगे कि ये कंपोनेंट बस पेस्ट हो जाएगा। अभी के लिए मैं इसको डिलीट कर रहा हूँ, एडिट पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे डिलीट नहीं आ रहा तो मैं इस पर राइट क्लिक करके तो इसको डिलीट कर देता हूँ। ओके, यहाँ से मैंने राइट क्लिक किया कंपोनेंट पे और यहाँ से डिलीट कर दिया, ये डिलीट हो गया। इसी तरह ये बाकी इसमें जैसे ऑप्शंस हैं, ये जैसे जैसे हम कोर्स में आगे जाते जाएंगे इन हर एक ऑप्शन को हम यूज़ करके देखेंगे और डिटेल में हम देख लेंगे कि कौन सा ऑप्शन क्या करता है, जैसे सिलेक्ट पेरेंट, हर एक ऑप्शन को हम ट्राई कर लेंगे। नेक्स्ट हम, हम देखेंगे कि बेसिकली हमें ये कैसे पता चल सकता है कि हमारी ऐप की करंट स्टेट क्या है, ये चीज़ हम नेक्स्ट देखेंगे। बेसिकली अगर आप इस चीज़ पे गौर करें, यहाँ पे थोड़ा सा लाइट ग्रे में इन्होंने लिखा हुआ है, लेकिन अगर आप गौर करें तो ये बेसिकली मैं इसको थोड़ा सा इंक्रीज कर देता हूँ आपकी आसानी के लिए। आ, मुझे थोड़ी मसला होगा लेकिन कोई मसला नहीं। यहाँ पे इन्होंने सेव्ड लिखा हुआ है और अगर मैं कोई एलिमेंट पकड़ के उसको मीन चेंज करता हूँ, कोई भी कंपोनेंट इस पेज में कोई चेंज करता हूँ, मैं इसको छोड़ूंगा जैसे ही, तो आप देखें ये सेविंग में हुआ और सेव्ड में चला गया। इसका मतलब है कि करंटली बेसिकली ये जो स्टेट है ये Bubble.io में सेव कर ली गई है और कोई भी हमारी ऐप के इस यूआरएल को जब रिफ्रेश करेगा, बेसिकली ये हम किस पेज पे हैं, पेज वन पे हैं, ये पेज है, ओके, और यहाँ पे भी हम कहाँ पे हैं, पेज वन पे हैं। तो अगर मैं इसको रिफ्रेश करूंगा तो ये सेव्ड स्टेट में यहाँ पे शो होगा। लेकिन अगर बेसिकली मैं यहाँ पर ये देखें, मैं यहाँ पे शिफ्ट करता हूँ और इसको चेंज कर देता हूँ, तो अब ये यहीं पे रहा है, हालांकि यहाँ पे मैंने इसको नीचे शिफ्ट कर दिया है। ऐसे क्यों है? क्योंकि ये पेज पहले लोड हो गया इस पेज के सेव होने से। तो जब ये चीज सेव्ड हो जाए, कभी अगर ये सेविंग में ही रहता है और सेव्ड नहीं होता, तो ये आपका इंडिकेटर है कि आपका जो डाटा है, जो काम है, वो सेव नहीं हो रहा। ओके, तो उस स्टेट में कोशिश करें जैसे भी अपना इंटरनेट कनेक्शन चेक करें, जो भी चेक करना है, लेकिन अपनी ऐप को रिफ्रेश ना करें, नहीं तो आपका जो काम किया होगा वो लॉस हो जाएगा और आपको बेसिकली वो काफ़ी मुश्किल हो जाएगी। ये जो एलिमेंट है ये हमेशा आपका सेव्ड पर ही रहना चाहिए। जैसे ही सेविंग होने लगे, मतलब कोई काम सेव कर रहा है, आप दो मिनट के लिए रुक जाएं, दो सेकेंड लगेंगे ज़्यादा से ज़्यादा। जैसे ये सेव्ड पे हो जाए फिर नेक्स्ट सेक्शन पे मूव करें, ताकि आपका काम कोई भी ज़ाया ना हो और आपको मसला ना हो। ये है सेव्ड और सेविंग ऑप्शन टॉप बार। नेक्स्ट कंटिन्यू करते हैं इस गिफ्ट ऑप्शन से। ये क्या चीज़ है?
टॉप बार में ये जो Gift Icon है ये बेसिकली हमारी ऐप के इटसेल्फ रिलेटेड नहीं है, ये Bubble.io के रिलेटेड है। अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो एक नया पेज ओपन होगा जो कि रोड मैप पे इनिशियली लेके जाता है, लेकिन उन्होंने रीडायरेक्ट लगाया हुआ है रिलीजेस पे। और यहाँ पे ये सिर्फ और सिर्फ आपको बता रहा है गिफ्ट मतलब कि न्यू किया है, तो ये आपको बता रहा है कि ओके क्या हमने रिलीज किया Bubble.io में और कौन कौन से फीचर्स हमने ऐड कर दिए हैं। That's it, ये इसका मतलब है। इससे आपकी ऐप का ले, कोई लेना देना नहीं है। आप इस ऑप्शन को आप चूज नहीं करेंगे अनटिल अनलेस कि आप देखना चाह रहे हो कि ओके क्या चीज़ नई Bubble.io में रिलीज हुई है या इंट्रोड्यूस्ड हुई है। That's it. Next continue करते हैं इश्यूज टैब से। ये क्या चीज़ है? टॉप बार में ये जो इश्यूज का ऑप्शन है ये basically one of the most important element है आपके इस विजुअल एडिटर का, क्योंकि ये आपको बता रहा होगा कि अगर आपकी जो Bubble.io की ऐप है उसमें कोई मसला है या नहीं है। जैसे कि अगर मैं यहाँ पर अभी सिर्फ मैं एक इशू क्रिएट करके दिखा देता हूँ, लेकिन उस, अम, को रिजॉल्व करना और ये सारा काम करना वो हम बाद में देखेंगे। अभी के लिए सिर्फ मैं एक इशू क्रिएट करके दिखा देता हूँ। प्लीज़ इस चीज़ को इग्नोर कर दें कि अभी मैं क्या कर रहा हूँ, मैं आपको ये सारी चीज़ें डिटेल में बताऊंगा। अभी के लिए सिर्फ मैं इशू क्रिएट करना चाह रहा हूँ। मैंने थोड़ा सा काम किया बिहाइंड the scene, हम उसको डिटेल में देखेंगे बाद में, आपको हर एक चीज़ समझ लग जाएगी कि मैंने अभी क्या किया। लेकिन उसकी वजह से आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक इशू आ गया। और जो अच्छी बात है इस बेसिकली Bubble.io की कि इसमें डीबगिंग बहुत ही ज़्यादा आसान है। इशू आया है उसने आपको बता दिया, आपको खुद नहीं देखना पड़ रहा, आपको बेसिकली यूजर का वेट नहीं करना पड़ रहा कि सर ये ऐप में मसला है। Bubble.io आपको खुद बता रहा है कि भाई आपके कोड में लॉज बेसिकली ये रन टाइम मसला है। ओके, रन टाइम या syntactical logical error Bubble.io आपको नहीं बता सकता। लॉजिकल एरर का क्या मतलब कि आपने लेट्स सपोज के एक ऑर्डर प्लेस किया है और उस ऑर्डर में जो प्रोडक्ट थी उसकी प्राइस सौ रुपया थी और आपने उसको पाँच से मल्टीप्लाई करके डीबी में स्टोर करवा दिया। अब प्रोडक्ट सौ रुपये का था, आप कस्टमर को पाँच सौ चार्ज कर रहे हैं। अब ये लॉजिक गलत है। Bubble.io इस पे आपको कुछ कह नहीं सकता क्योंकि Bubble.io को क्या पता कि आप किस तरह का लॉजिक चाह रहे हैं। तो लेकिन ये जो मैंने अभी काम किया ये बेसिकली डिजाइन फॉल्ट है कि एक मैंने बटन ऐड किया और उसके एक्शन को मैंने खाली छोड़ दिया। मैंने ये कह दिया कि जब क्लिक हो तो एक एलिमेंट को हाइड कर देना, लेकिन मैंने ये नहीं बताया किस एलिमेंट को। तो ये अब डिजाइन फॉल्ट है और इस तरह की जो गलतियां वो Bubble.io ऑटोमेटिकली पकड़ लेता है और आपको क्या बता देता है कि भाई एक इशू है, जितने भी इश्यूज होंगे वो यहाँ पे नजर आ रहे होंगे, ये रेड हो जाएगा, बहुत ईजी है। और जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे इशू पे तो ये एग्जैक्टली उस एलिमेंट पे ले जाएगा जहां पे के मसला है। तो होपफुली इससे ज्यादा सिंपल नहीं हो सकती डीबगिंग, ये बहुत ज्यादा सिंपल है। अभी के लिए मैं यहाँ पे आऊंगा, वंस अगेन मैं क्लिक करूंगा, वो एलिमेंट वापस आ जाएगा, मैं इसको करूंगा और इसको बेसिकली डिलीट कर दूंगा और इशू रिजॉल्व हो जाएगा। खैर नेक्स्ट कंटिन्यू करते हैं अपने व्यू मेन्यू से। मैं यहाँ पर पहले इसको क्लोज कर लूंगा और इसको बेसिकली अगर मैं क्लोज कर भी लूंगा, लेकिन जैसे इस पर क्लिक करूंगा तो डबल क्लिक करूंगा तो ये फिर ओपन हो जाएगा। खैर या फिर आप राइट क्लिक करके एडिट कर सकते हैं, तब भी ये आ जाता है। अभी जो हमारा पॉइंट ऑफ कंसर्न है वो ये है व्यू मेन्यू। ये क्या चीज़ है? बेसिकली मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि हमारे पास यहाँ पे व्यू के रिलेटेड जो चीज़ हमें नज़र आ रही है उसके रिलेटेड काफ़ी ऑप्शंस हैं। सबसे पहला शो ग्रिड, क्लिक करें, ये आपको ग्रिड शो करा रहा है जो कि बेसिकली ये Bubble.io यूज कर रहा है। नेक्स्ट उसकी वजह से काफ़ी और ऑप्शंस आ गए हैं। खैर ये स्नैप एलिमेंट्स टू ग्रिड, मैं इस पर क्लिक करता हूँ, ओके, और अब अगर मैं इसको मूव कर रहा हूँ तो ये देखें ये स्नैप बेसिकली स्नैपिंग कर रहा है। स्नैप अगर जब आप इसको खुद करेंगे, मैं इसको ऑफ करके आपको दिखाता हूँ तो ये बहुत ही स्मूथ चलेगा। और इसको भी बेसिकली मैं करता हूँ स्नैप टू एजेस, ये बेसिकली एजेस पे ले जाएगा। Do not snap element, show element border. और ये ये एलिमेंट ने क्या किया है, इसको मैं क्लोज करता हूँ, आप इसको नोट करें, ये देखें जब मैं इस पे होवर करता हूँ तो इसका बॉर्डर शो होता है, लेकिन जब मैं इसको चेक कर दूंगा तो बाय डिफॉल्ट ही शो होगा। और यहाँ से मैं उसको चेक भी कर सकता हूँ, नहीं रेड दिखाओ, ये दिखाओ, जैसे भी मुझे चाहिए हो, मैं ब्लैक कर सकता हूँ, व्हाटसोएवर, जैसे मुझे उसको रिक्वायरमेंट हो। ये एंड पे शो नहीं होगा। बेसिकली ये जो व्यू की सेटिंग है ये आपकी अपनी डेवलपमेंट के लिए। मैंने यहाँ पे देख सकते हैं मैंने बॉर्डर शो कर दिया, लेकिन जब मैं यहाँ पे आके रिफ्रेश करूंगा तो वो चीज़ यहाँ पे शो नहीं होगी, क्योंकि ये प्रोडक्शन है एटलीस्ट काइंड ऑफ। ये ऑब्वियसली फाइनल प्रोडक्शन नहीं है, ये टेस्ट वर्जन है, लेकिन फिर भी ये एंड यूजर के लिए, ये डेवलपमेंट के लिए नहीं है, ये डेवलपमेंट के लिए है। और ये जो व्यू के ऑप्शंस हैं ये आपके डेवलपमेंट में हेल्प करने के लिए। एक्सरे मोड आप इसको करेंगे, ये बेसिकली थ्रू दिखाएगा, ट्रांसपेरेंसी ऑन कर देगा, मुझे ये पसंद नहीं है। आप यहाँ से दूसरे कुछ ऑप्शंस ट्राई कर सकते हैं। ग्रिड मोस्ट प्रोबेबली हम ऑफ ही रखेंगे अनटिल अनलेस कि किसी वजह से हमने एलिमेंट्स की अलाइनमेंट करनी हो और देखना हो तो फिर हेल्पफुल हो सकती है। ऑब्वियसली ये सारी चीज़ें हेल्पफुल हैं, आपकी काम को आसान बनाने के लिए यहाँ पे रखी गई हैं, तो आप उसको आसानी से देख सकते हैं। अभी के लिए मैं इसको ऑफ कर दूंगा। और ये ऑप्शंस हमने आज की वीडियो में स्टडी किए हैं। हमारे पास कुछ ऑप्शंस रह गए हैं जो कि हम नेक्स्ट वीडियो में स्टडी करेंगे। उसके बाद हम साइड बार को डिटेल में पहले स्टडी करेंगे और फिर कंपोनेंट से स्टार्ट करेंगे और one by one step by step अपने कोर्स को कंप्लीट करेंगे।
खैर, ये थी आज की वीडियो। होपफुली आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो के रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो तो प्लीज़ उसे कमेंट सेक्शन में मेंशन करें, मैं उसका जवाब दूंगा। वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। अपने दोस्तों के साथ, सिबलिंग्स के साथ, कोलीग्स के साथ, सोशल मीडिया पे जहाँ पे भी हो सके इस कोर्स को ज़रूर शेयर करें, ताकि जो नॉन टेक्निकल पर्सनस हैं, जो डिज़ाइनर्स हैं या जो इवन डेवलपर्स हैं, वो इस कोर्स को सीख सकें, इससे फ़ायदा हासिल कर सकें और आपको थैंक यू कह सकें और आप उनसे पार्टी ले सकें। <laughs> चलें, थैंक यू वेरी मच। मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।
Don't forget to like this video and also subscribe to my channel.